अडानी ग्रूप की कम्पनियों में शियरों में जोरबार तेजी देखने को मिल रही है ग्रूप की कई शियरों में अपर सर्केट लगा है लेकिन सबसे बड़ी छलांग अडानी एंटरप्राइस के स्टॉक में लगाई है आपको बता दे कि सुभा के कारूबार में अडानी ग्रूप की 6 शियरों में 5 फीस्ती की तेजी के साथ अपर स्टॉक लगा है अडानी एंटरप्राइसस में 8 फीस्ती से अधिकी भडोतरी दर्श की गही है बताना चाहेंगे कि अडानी घ्रीन से लेकर पोटर तक के शियर हरे निशान में ट्रेंड कर रहे हैं साथ हिसाथ हिंदनबर की रिपोर्ट ने अडानी ग्रूप को जोड़धार जटका दिया था जिससे उभरने की पोशिश में स्लूप लगाता अर्जूटा हुआ था अब आपको बता देते हैं कि किन-किन शियरों पर अपर सर्कृट लगा है सुभा के कारूबार के गर बात करें सुभा के कारूबार में अडानी एंटर्प्राइस लिमिटेड के शियरों पर BSE पर 9.77 प्रतिशत उच्छाल कर 2000 63 रुपे तक पहुँच गया है अडानी पावर के शियरों में 5 फिस्दी की तेजी के साथ अपर सर्कृट लगा है और यह 177.90 रुपे तक पहुँच गया है अडानी ट्रांस्मिशन ने भी 5 फिस्दी की तेजी के साथ अपर सर्कृट को हिट किया है और 780.90 रुपे तक पहुँच गया है पांच फीस्ती की तेजी पर अपर सर्किट के साथ अडानी ग्रीन के शियर 590.10 रुपे पर ट्रेंड कर रही है अब अडानी टोटल गैस भी 5 फीस्ती चड़कर आज 120.90 रुपई तक पहुंच गया है अडानी विल्मर के अगर बात करें तो अडानी विल्मर में भी 5 फीस्ती की तेजी देखने को मिली है वहीं एक रिपोर्ट के अनुसर स्टॉक में भी 5 फीस्ती की तेजी पर अपर सर्किट लगा है और ये 231 रुपे तक पहुंच गया है अडानी पोर्टर्स के बात करें तो 4.32 प्रतिशत बढ़कर 713.99 रुपे तक पहुंच गया है अन्गुजा सीमेंट लिमिटर 2.33 फीस्ती और अब किस निवेश के बाद तेजी आई है अगर हम इसकी बात करें तो अमेरिकी बुटीक इन्वेस्मेंट फर्म जी क्यू जी पार्टनर्स ने अडानी स्मूग की चार कंपनें में 15,446 करोड रुपे नवेश किये हैं इसके बाद शेवर में तेजी आई है 24 जनवरी 2023 को आई अमेरिकी फर्म हिंडनबर की रिपोर्ट के बाद अडानी ग्रूप में ये पहला निवेश था जी क्योची पार्टनर्स ने अडानी अंटर्प्राइस में 3.4 फीस्ती हिस्सेदारी के लिए करीबन 5,460 करोड रुपे अडानी पोर्टर्स में 4.1 फीस्त हिस्सेदारी के लिए 1,898 करोड रुपे और अडानी ग्रीन एनर्ची में 3.5 फीस्ती हिस्सेदारी के लिए 2,806 करोड रुपे का इंवेस्स्मेंट किया गया है